हलो एवरिवन एंड वेलकम टू स्टेडी वित सुनील देखे दोस्तों रीट सिक्सक बर्ती 2020 में जो SST सब्जेक्ट के लिए अपने किसन आंसर की सीरीज शुरू करकिये है उसके 71 पार्ट के बारे में अपने इस यूडियो में बात करेंगे अभी तक आपने वो 70 टेस्ट प यह कहाँ पर इस्ति था यह आपको बताना है ददेरी जम्मू में हर्याना में पंजाब में या फिर उत्रपरदेश में तो कहाँ पर यह पंजाब राजिये में है और आरियों के आगमन का काल भी से समन्दी था यह रिग्वेद काल में जनता निम्न में से मुखेता किस में विश्वास करती थी मूर्ति पूजा में देवी पूजा में एकेसर वाद में या फिर बली और करमकांड में जनता विश्वास करती थी रिग्वेद काल में तो इसका करेट आंसर होगा बली और करमकांड में किस सासक के काल में चतूर्थ बोध संगीती का आयुजन कस्मीर में वा था चतूर्थ बोध संगीती का आयुजन किसके सासन काल में कस्मीर में वा था असोक, कनिश्क, कालासोक या फिर अजाद सत्रू तो इसका करेट आंसर का कनिश्ट के असासन काल में चतुर्थ बोध संगिती कायोजन किया गया था इसके देखता वसुमितर ने की थी और अस्वगोस इसके उपाद देखते प्रारंबिक जेन साहिते निम लिखित में से कौन सी बासा में लिखे गए प्रारंबिक जेन साहिते अर्दमागदी बासा, प्राकर्त बासा, पाली बासा या फिर संसकत बासा देखे प्रारंबिक जो जेन साहिते हैं वो कौन सी बासा में लिखे गए थे अर्दमागदी बासा में लिखे गए थे मगद के किस प्रारंबिक सासक ने राज्य रोहन के लिए अपने पिता की हत्या कर दी और बाद में इसी कारण के लिए उसके पुत्र ने भी अपने पिता की हत्या कर दी यानि कि उसासक की हत्या कर दी थी तो कौन सा वो सासक था बिम्बिसार, उदैन, अजाद सत्रू, या फिर नाग दसक तो इसका करेट आनसर कोन सा होगा अजाद सत्रू, ओप्शन, शेकिंड सांची का इस्तूप किसने बनवाय था सांची का इस्तूप किसने बनवाय था चंदरूप्त के दोरा बनवाए गया था, कोटिले के दोरा बनवाए गया था, गोतम बुद्ध या फिर असोग के दोरा, तो सांची का जो अस्तूप है वो असोग के दोरा बनवाए गया था पहला इरानी सासक जिसने भारत के कुछ भाग में भारत के कुछ भाग को अपने अधिन कर लिया था वो पहला इरानी सासक कोन था साइरस, डेरियम पर्थम, केमबिसिस या फिर शहार्स तो वो पहला इरानी सा सकौन था जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन कर लिया था तो डेरियन परतम क्या होगा इसका करेट आनसर होगा गुप्त काल में संसकर्थ जो लिखित संसकर्थ है वो नाटकों में हिस्त्री और शुद्र बोलते थे गुप्त काल में लिखित संसकर्थ नाटकों में इस्त्री और बोलते थे प्राकर्थ को पाली या फिर संसकर्थ या सोर्च ये नी तो इसका करेट आनसर होगा प्राकर्थ और जो उच्वरण के लोग थे वो संसकर्थ वासा बोलते थे एलोरा गुफाओं का निर्माण किसने करवाय था एलोरा गुफाओं का निर्माण पल्लवों ने राश्ट कुटों ने चोलों ने या फिर पालों ने तो देखे एलोरा जोर गुफाओं इनका निर्माण किसने करवाय था रास्ट कूट सासकों के दोरा एलोरा गुफा मंदिरों का दिर्मान करवाय गया था किस सासक ने उत्तर भारत के ओपर सासन नहीं किया उत्तर भारत के ओपर कौन से राजवन्स ने सासन नहीं किया चालू के गुप्त राजपूत या फिर मोरिय तो देखे चालू के राजबंस ने उत्तर भारत के ओपर सासन नहीं किया था निमलिकित में से सुफी संत में से कोन एक सरो फर्तम अजमेर में आकर बस गए थे तो सेक मुहिंदिन चिस्ती है वो अजमेर में आकर बस गए थे तो देखे पंदरा सो चिंतर इस्विय में हल्दी गाठी का यूद लड़ा गया था बिहार में परमानेंट सेटिलमेंट लागू करने का कारण क्या था तो इसका करेट आउन सुरगा जमिदारों के लिए जमीन के ओपर वन शिप परमप्रागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तानांतरित करने का अधिकार ओप्शन शेकिंड अठारा सो सत्यावन के विद्रोह में निम्नांकित में से कौन संबंद नहीं है अठारा से सत्यावन के विद्रोह में कौन संबंद नहीं है बेगम हजरत महल उधमशिंग गूर्णशिंग या फिर मौलवी अहमद उल्ला तो इसका करेट आउन सुरगा उधमशिंग इनका संबंद cocktail शो सत्यावन के विद्रोह से नहीं था सत्या सोदक समाज की स्थापना किस ने की थी सत्या सोदक समाज की स्थापना वी राव, मेटगर ने, जियतिवा, फुले ने, संत्राम ने या फिर बासकर, राव, जादव ने तो सत्या सोदक समाज की स्थापना जियतिवा, फुले के दोरा की गई थी समयदान की प्रस्तावना सभी जातिय नागरिकों को निम्र में से कोन सा एक उपपंद करने के लिए वाईदा करती है समयदान की प्रस्तावना समाजिक न्याइ, विचार की सोतंदरता, राजनितिक न्याइ या पूजा की समानता तो इसका करेटान सुरुगा पूजा की समानता समयदानी केतर अधिकार का अर्थ है समयदानी केतर अधिकार का अर्थ क्या है वह सक्ति जो समयदान की सीमा का आतिकर्मन कर देती है या वह सक्ति जिसे समयदान के अंतरकत ऐसादान सक्ति प्राप्त हो या वह सकती जो सम्विदान सहमत नहीं है, या वह अधिकारी जिसके जिसने में अपातकाल की गोशना होने के उपर राज्य की समझत सकती नहीं तोती है, तो देखें सम्विदान इकतर अधिकार का अर्थ होता है, वह सकती जो सम्विदान सहमत नहीं है, एक नागरी के मूल कर्टवे में निम्ड में से कौन सा कर्टवे सम्मलित नहीं है एक नागरी के मूल कर्टवे में कौन सा कर्टवे सामिल नहीं होता तो देखे इसके अंदरगत ऐस परशिता मिटाने की और परियास करें ये मौलिक कर्टवे में सामिल नहीं होता भारत में पंचायती राज परती निधित्व करता है सक्तियों के विकेंदरी करन का, समुदाइक विकास का, लोगों के हिस्यदारी का, या फिर उप्रोक्त सभी का तो देखें आपको जो तीनों कंडिसन दे रखें, इसमें तीनों कंडिसन का, पंचायती राज याब वो परती निधित्व करता है इसलिए उप्रोक्त सभी इसका करेटाउन सरु जाएगा निम्लिकित खतनों में से कौन सा एक सही है, चार खतन दे रखें, कौन सा खतन सही है वो आपको बताना है वर्स 1946 में प्रांतिय सभाओं के दोरा भारत की सम्विदान सभा चुनी गई थी, तो ये खतन आपको इसके अंतरकते बिलकुल सही दे रखा है बाद में पंडिसवाला नेरू, जिन्ना, सर्दारवाय, प्टेल, भारत के सम्विदान सभा के सदेश्य थे, तो ये खतन आपको इसमें गलत दे रखा है सम्विदान सभा का परता मदिवेशन जनवरी 1947 में वा था, ये भी गलत दे रखा है उसके बाद में भारत का सम्विदान 26 जनवरी 1950 को अंगीकरत किया गया था, जी नहीं, 26 नॉमबर 1950 को किया गया था, 27 जनवरी 1950 को तो लागू किया गया था तो ये खतन भी आपको गलत दे रखा है देकिए सही खतन पूछा था, ओपसन फैस्ट क्या हो जाएगा, इसका करेट आंसर हो जाएगा अध्यक से सदन के किसी भी सदेश्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य किशी सदेश्य को बोलने दे सकता है ये घठना क्या कहलाती है मरियादा, पकसित्याग, अंत प्रदर्शन या बेट जाना तो इस घठना को किस नाम से जाना जाता है? बेट जाना के नाम से जाना जाता है संसद के लिए राष्टपती का जो अभिवासन है, वो कौन तयार करता है? तो इसका करेट आनसोर का केंदरिय मंध्री मंडल भारत के उच नियालों के सम्मन्द में आपको चार खतन दे रखें उनके ओपर विशार करना है और नीचे दे गए कूट के आदार पर आपको चैन करके बताना है चार खतना आपको दे रखे हैं देश में अठारा उचनियाले हैं तो ये आपको सही दे रखाए उन्में से तीन का क्षेतरा दिगार एक राजे के से अधिक पर है ये भी सही दे रखाए किसी भी संग राजे क्षेतर का अपना उचनियाले नहीं है या आपको गलत दे रखा है उच्छ नियाले के नियादी 62 वर्स की आयो तक पद पर दारण कर सकते हैं तो ये भी आपको सही दे रखा है यानि कि 1st, 2nd और 4th 1st, 2nd और 4th आपको कौन सी उप्सन में दे रखा है 1st उप्सन में दे रखा है या इसका करेटा अनसर देगा राज्य लोग सेवायो के सदेशियों की नुक्ति किसके द्वारा की जाती है राज्य लोग सेवायो के सदेशियों की नुक्ति किसके द्वारा की जाती है तो देखें राज्य पाल के द्वारा इनकी नुक्ति की जाती है बारतिय सम्दान के निम लिखीते अनुछेदों में से कौन सा अनुछेद राज्य की सरकारों को गराम 5 चायतों को संगटीत करने का निर्देश देता है कौन सा अनुछेद अनुछेद 32, 44, 48 या फिर 51 तो देखें अनुछेद 44 निर्देश देता है जिमकारबेट वा राजाजी राश्ट्री उद्यान है उसमें वन्य जीव परबंदन हेतू किस पेमाने के हवाई छाया चितर उप्रियुक्त है चार उप्षन आपको दे रहे हैं इसका करेट आन्स रोगा लगू पेमाने वाले हवाई छाया चितर कुलगारडी उस्ट्रेलिया के जिस प्रांत में इस्टित है वो कौन सा है कौन से प्रांत में कुलगारडी उस्ट्रेलिया की इस्टित है तो देखे इसका करेट आन्स रोगा वेस्टन उस्ट्रेलिया उस्ट्रेलिया उप्षन फॉर्थ सोने की खान के लिए ये पूरी विश्व में फिमस है ठंड के कारण एक जील जमने लगती है पहले यह जमेगी तल हटीप में जमेगी या मद्य भाग में सबसे उपरी स्थल के उपर या पूरे जल में एक समान रूप से जमती है ठंड के कारण अगर कोई जील जमती है तो सबसे पहले कहां का भाग जमेगा देखे सबसे पहले उपरी तल जमेगा ओप्सन थर्ड इसका क्रेट आउन सरोगा टाइफून आमक जो चक्रवाथ है उसे निम लिखित में से कौन सा क्षेतर सबसे अधिक परवाईत होता है टाइफून चक्रवाथ से औस्ट्रेलिया एसिया चीन सागर या फिर अमेरिका तो देखे चीन सागर है वो टाइफून चक्रवाथ से सबसे पहले परवाईत होता है निमिलिक्षित में से कौन समुहे से सम्धित नहीं है कौन सा समुहे से सम्धित नहीं है नीश चुना फटर बालुका फटर या फिर शेल तो देखे नीश क्या हूगआ इसका करेट आन सरोगा यह जो आपको option दे रीके हैं में यह सारे शेल आउसादी चट्टाने कि है जबकि नीश जो है वो एक काहनत्रिक चट्टान है इसलिए नीश का तो निर्मान है वो गरेनाइट और डायृराइट के रुपान तरन से होता है इसके लावा गेबरो अत्वाज से इसका निर्मान किया जा सकता है इसलिए option fast क्यों होगा इसका correct answer होगा तो अमीद आपको इस वीडियो से कुछने कुछ नहीं सीखने को मिला होगा and this is the end of the video thanks for listening God bless you all